नमस्कार मित्रों, राशि रत्नों की हमारी इस श्रृंखला में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक विशेष वीडियो लेके आए हैं, एक विशेष रत्न के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि सभी राशि रत्न जितने प्रभावशाली होते हैं उतने ही अधिक महंगे भी होते हैं, किंतु तो आज हम आपके लिए एक ऐसा रत्न लेकर आए हैं जो ना ही तो महंगा है और बात करें अगर हम उसके प्रभाव की, तो प्रभाव के मामले में अन्य किसी भी रत्न से किसी भी तरह से कम नहीं। एक बहुत ही चमत्कारी रत्न है, एक बहुत ही सौभाग्यदायक रत्न माना जाता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं फिरोजा रत्न के बारे में। जी हाँ दोस्तों, फिरोजा रत्न जिसे अंग्रेजी में Turquoise कहते हैं। दोस्तों, यह एक बहुत ही चमत्कारी रत्न है। जैसा कि हमने हमारी राशि रत्नों की श्रृंखला के अन्य वीडियो में जाना कि हर रत्न पहनने के लिए जन्मपत्री के अंदर ग्रहों की दशा का ज्ञान होना आवश्यक है, लग्न का ज्ञान होना आवश्यक है। किंतु एक फिरोजा रत्न ऐसा रत्न है जिसे कोई भी व्यक्ति, हर लग्न का व्यक्ति, हर राशि का व्यक्ति पहन सकता है और इसके फायदे भी बहुत ही चमत्कारी फायदे हैं। दोस्तों, हमेशा की तरह हमारा आपसे वादा है कि यह वीडियो पूरा देखने के बाद फिरोजा रत्न से जुड़े आपके सभी सवालों के जवाब आपको प्राप्त हो जाएंगे। फिरोजा रत्न कब पहने, कैसे पहने, किसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए, क्या है फिरोजा रत्न पहनने की विधि, क्या है फिरोजा रत्न पहनने के फायदे, सभी सवालों के जवाब आपको प्राप्त हो जाएंगे। कोई भी सवाल आपका बाकी नहीं रहेगा। किंतु दोस्तों, हमारी आपसे यह रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, प्रार्थना है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि दूसरों को भी इसका प्राप्त लाभ प्राप्त हो सके। और अगर आपने अभी तक घंटी का आइकन नहीं दबाया तो घंटी का आइकन भी जरूर दबाएं ताकि भविष्य में इस तरह की रत्नों से जुड़ी कोई भी जानकारी हम प्रदान करें तो वह आप तक तुरंत पहुंच सके। दोस्तों, फिरोजा रत्न को लेकर लोगों के अलग-अलग विचार हैं। कोई इसे बृहस्पति ग्रह का रत्न मानता है, कोई इसे शुक्र ग्रह का रत्न मानता है, कोई इसे शनि ग्रह का रत्न मानता है, तो कोई इसे राहु केतु का रत्न मानता है। लेकिन मित्रों, फिरोजा रत्न सभी ग्रह, सभी लग्न और सभी राशि वाले व्यक्ति आराम से पहन सकते हैं। यह एक ऐसा रत्न है जिसे पहनने पर सिर्फ फायदे ही होते हैं, नुकसान कभी भी नहीं होता। दोस्तों, यह रत्न जिस किसी व्यक्ति को फायदा पहुंचाने पे आता है तब मालूम भी नहीं पड़ता कब उस व्यक्ति को फर्श से अर्श पे ले जाए। दोस्तों, हमने कई बार देखा है कि हमने हमारी जन्मपत्री दिखाकर उचित ज्योतिष सलाह ली, उसके पश्चात अच्छे से अच्छा रत्न धारण किया, फिर भी वह रत्न हमें फ़ायदा नहीं पहुंचा पाता, हमारी परेशानियों को दूर नहीं कर पाता। तो ऐसी परिस्थिति में फिरोजा रत्न पहना जाता है और व्यक्ति की सारी परेशानियां दूर होने लग जाती है। दोस्तों, जिन व्यक्तियों की जन्मपत्री नहीं होती, जिन्हें अपने जन्म के समय, स्थान, तारीख आदि का ज्ञान नहीं होता, उन सभी व्यक्तियों को फिरोजा रत्न पहनने की सलाह दी जाती है, क्योंकि जैसा हमने पहले भी बताया कि यह एक ऐसा रत्न है जो सिर्फ फ़ायदा पहुंचाता है, कभी भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता और सभी राशि, सभी लग्न वाले व्यक्ति इसे आराम से धारण कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं एक ऐसे चमत्कारी रत्न फिरोजा रत्न के बारे में कि उसके धारण करने के क्या-क्या फायदे हैं। फिरोजा रत्न धारण करने के फायदे। पहला, फिरोजा रत्न को एक लकी gemstone माना गया है, भाग्यदायक रत्न माना गया है। ऐसा कहा जाता है कि जो भी फिरोजा रत्न पहनता है उसका भाग्य उदय होता है। दूसरा, फिरोजा रत्न आपके व्यापार में वृद्धि करता है। अगर आपका व्यापार सही नहीं चल रहा है तो आप फिरोजा रत्न धारण करिए, आपके व्यापार में सुनिश्चित रूप से वृद्धि होगी। तीसरा, फिरोजा रत्न पहनने से संबंधों में सुधार आता है। अगर आपके आपसे संबंध अच्छे नहीं है तो आप फिरोजा रत्न पहनिए। फिरोजा रत्न पहनने से आपके संबंधों में सुधार आएगा, आपके वैवाहिक जीवन में सामंजस्य स्थापित होगा, आपके वैवाहिक जीवन में संबंधों में मधुरता आएगी। चौथा, फिरोजा रत्न हमारी सभी परेशानियों को दूर करके घर में सुख समृद्धि लाता है। पांचवा, फिरोजा रत्न नकारात्मकता को दूर करके सकारात्मकता लाता है। छठा, फिरोजा रत्न धारण करने वाला व्यक्ति सामाजिक स्तर में वृद्धि करता है, सोशल स्टेटस मजबूत होता है, व्यक्ति के मान सम्मान में बढ़ोतरी होती है। सातवां, फिरोजा रत्न धारण करने वाले व्यक्ति के व्यक्तित्व में एक अजीब सा निखार आता है, जिससे लगता है मानो कि वह लोगों को अपनी ओर सम्मोहित कर रहा है। फिरोजा रत्न धारण करने में एक सम्मोहन शक्ति होती है जो कि धारण करने वाले व्यक्ति के प्रति लोगों को सम्मोहित करता है, आकर्षित करता है। फिरोजा रत्न धारण करने से धारण करने वाले व्यक्ति की एकाग्रता में भी वृद्धि होती है, जो कि सभी के लिए लाभदायक है, चाहे वह पढ़ने वाले बच्चे हों, व्यापार करने वाले व्यापारी हो, कोई भी व्यक्ति हो, हर क्षेत्र में सफलता के लिए एकाग्रता जरूरी है। और फिरोजा रत्न धारण करने के से एकाग्रता के साथ साथ यादाश्त भी मजबूत होती है, यादाश्त को भी बढ़ाता है। फिरोजा रत्न में एक बहुत ही गजब की चिकित्सीय शक्ति भी होती है, जिससे वह हमें कई तरह की बीमारियों से बचाता है, चाहे वह हमारी हृदय संबंधी बीमारी हो, रक्त संबंधी बीमारी हो, वायु संबंधी बीमारी हो, त्वचा संबंधी बीमारी हो, कई तरह की बीमारियों से फिरोजा रत्न हमारी रक्षा करता है। इसमें गजब की एंटीबॉडी क्षमता होती है। फिरोजा रत्न को एक इच्छा पूर्ति रत्न भी माना जाता है। अगर हमारी कोई भी इच्छा है, कोई भी ख्वाहिश है, वह पूरी नहीं हो रही तो फिरोजा रत्न पहनने से वह पूरी होती है। फिरोजा रत्न पहनने से आदमी में आत्मविश्वास बढ़ता है। फिरोजा रत्न भूत प्रेत ऊपरी बाधाओं से बचाता है, नकारात्मक शक्तियों से बचाता है। फिरोजा रत्न धारण करने वाले व्यक्ति की अचानक होने वाली दुर्घटनाओं और हादसों से रक्षा करता है। और दोस्तों, यह तो हमने बात करी फिरोजा रत्न के फायदों के बारे में, लेकिन दोस्तों यह फायदे तभी होंगे जब हम एक असली फिरोजा रत्न धारण करें, सही विधि विधान से धारण करें। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो एक असली फिरोजा रत्न हमसे भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर हमारे नंबर दिए गए हैं, आप हमसे संपर्क करके असली रत्न मंगवा सकते हैं। अब बात करते हैं फिरोजा रत्न धारण करने की सही विधि क्या है। तो फिरोजा रत्न धारण करने की विधि है कि दोस्तों फिरोजा रत्न से बनी हुई अंगूठी या पेंडल को हम शुक्ल पक्ष के किसी भी गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार या रविवार को धारण कर सकते हैं। दूसरा, सर्वप्रथम फिरोजा रत्न से बनी हुई किसी भी अंगूठी, पेंडल या ब्रासलेट को हमें पंचामृत से शुद्ध करना चाहिए, गंगा जल से साफ करना चाहिए। इसके पश्चात फिरोजा रत्न को आप प्रातःकाल या संध्याकाल दोनों ही समय पहन सकते हैं, किंतु अच्छा होगा कि हम इसे प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात धारण करें।
चौथा, फिरोजा रत्न को धारण करने के लिए आप अपने इष्ट देव का ध्यान करिए, जिनकी भी आप पूजा करते हैं उनके नाम का स्मरण कीजिए, उनके नाम से धूप अगरबत्ती करें, दिया जलाएं और फिर फिरोजा रत्न को पूजा में रख के उसके पश्चात फिरोजा रत्न को धारण करें। फिरोजा रत्न धारण करने से कभी भी कोई भी नुकसान नहीं होता, लेकिन फिर भी इसके उचित लाभ प्राप्त करने के लिए ध्यान रखें कि जिस भी दिन आप फिरोजा रत्न धारण करें उस दिन कोई भी ग्रहण या अमावस्या ना हो। दोस्तों, हमने जाना फिरोजा रत्न धारण करने की विधि के बारे में। आइए अब जानते हैं फिरोजा रत्न के प्रकार और फिरोजा रत्न की पहचान के बारे में। दोस्तों, फिरोजा रत्न मुख्य रूप से तीन जगह का प्रसिद्ध है, जिनमें तिब्बती फिरोजा, दूसरा iranifiroza और तीसरा एरिजोना फिरोजा है। तीनों ही तरह के फिरोजे चमत्कारी हैं, लाभदायक हैं। लेकिन मित्रों, हम बात करें उनकी पहचान की तो एरिजोना फिरोजा एकदम साफ आता है, हल्का नीला आसमानी कलर आता है और उसकी सतह या त्वचा एकदम साफ आती है। वहीं तिब्बती फिरोजा भी हल्का नीला, हरा, मटमेला कलर लिए हुए आता है और उसके ऊपर काले रंग की धारियाँ पाई जाती है। और वहीं अगर हम iranifiroza की बात करें तो iranifiroza भी एरिजोना फिरोजा की ही तरह दिखने में हल्का नीला आसमानी कलर लिए हुआ आता है और उसके ऊपर एक मेटल की परत पाई जाती है, कॉपर की परत पाई जाती है जो कि कुदरती होती है और यह iranifiroza की एक विशेष पहचान होती है। किंतु दोस्तों, हमारी आपसे हमेशा की ही तरह प्रार्थना है, गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, जब भी आप कोई भी रत्न खरीदें तो विश्वसनीय व्यक्ति से, विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न ही खरीदें, क्योंकि बाज़ार में इतने तरह के नकली रत्न मिलते हैं कि हम खरीद लेते हैं, सस्ते के लालच में खरीद लेते हैं, फिर वह रत्न हमें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाता और हम देखते हैं कि देखो हमने रत्न पहना, हमने उसका कोई हमें फ़ायदा भी नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों, उसमें कहीं ना कहीं बहुत बड़ा दोष हमारा होता है कि हम सस्ते के चक्कर में एक अविश्वसनीय व्यक्ति से नकली रत्न खरीद लेते हैं, जो कि हमें पता सिर्फ हमारे मन की संतुष्टि के लिए कि हमने एक रत्न पहना है, हम रत्न पहन लेते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहें तो विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न हमसे भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पे हमारे नंबर दिए गए, उन नंबरों पर आप हमसे संपर्क करके विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न मंगवा सकते हैं। धन्यवाद।